उत्तरपुर्वी दिल्ली के सीलंपूर इलागे में 12 साल की किशोर के साथ हैवानियत का मामला सामने आया है इलागे की तीन किशोर ने उसके साथ अप्राकरतिक यौन संबन बनाए फिर उसके प्राइवेट पार्ट में रॉट डाल कर मार पेट की गंबेर आलत में किशोर अपने गर पहुँचा और चार दिनों तक वे अपने दर्द को सहता रहा जब उससे दर्द बरदाश नहीं हुआ तो उसने अपनी आप भीती अपने परिजनों को बताई जिसके बाद पुलिस से शिकायत की गई और उससे अस्पताल में बरती कराया गया जहां उसकी आलत गंबेर बताई जा रही है पुलिस ने संबंदित धाराओं में मुकदमा दर्चकर दो आरोपियों को हिरासत में ले लिया है DCP संजे कुमार सेन के मताबिक 22 सितंबर को 10 साल के किशोर के साथ अपराकरतिक यौन शोषन की सूचना मिली पुलिस ने पेडित परिवार से संपर किया लेकिन पेडित परिवार ने बयान देने से इंकार कर दिया पेडित परिवार की सामाजिक संस्ता से काउंसलिंग कराए गई जिसके बाद 24 सितंबर को पेडित परिवार ने ब्यान दिया ब्यान में सामने आया कि किशोर के साथ उसके तीन दोस्तों ने ही यौन शोषन किया था सभी की उम्र दस से बारा साल की है इन में से एक पेडित का चचेरा भाई है इसके खिलाब अप्राकरतिक यौन चोशन और पॉक्सो एक्ट के तैट मुकदमा दर्ज कर लिया है पुलिस ने इन में से दो आरोपियों को हिरासत में ले लिया है दिल्ली महिला आयोग इस पूरी घटना पर दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी किया है दिल्ली महिला आयोग की अद्यव स्वाति मालिवाल ने इस घटना को लेकर दिल्ली की सुरक्षा व्यवस्ता पर सवाल उठाया और कहा कि दिली में लड़की तो क्या लड़के भी सुरक्षित नहीं है 22 तारीक की दोपहर लगबख सवा तीन बजे LNJP होस्पिटल से थाना सीलंपुर में इन्फॉमिशन मिली है एक बच्चे को घायल अवस्ता में एडमिट कराया गया है आयोज़ जब वहाँ पहुँचे, फैमिली से जानना चाहा स्टेटमेंट लेना चाहा तो उनकी रिलेक्टेंस नजर आई ऐसे में सखी सेंटर की काउंचलर की मदद से विक्टिम चाइल की मददर की काउंचलिंग कराई गई और उनका स्टेटमेंट ले पाए बयान के आधार पर दारा 377-34 IPC और OXO Act के तहट केस रेजिस्टर कर लिया गया और सेम दे एक CCL को एप्रिहंट भी कर लिया गया आज दूसरे CCL को एप्रिहंट कर लिया गया और तीसरे की तलाश चारी जांच में ये पता चला कि वास्तों में घटना 18 तारीकी है जिसे परिवार ने चिपाई रखा और ये तीनों अलीज्ट CCL सेम कम्यूनिटी से और सेम लोकालिटी से आते हैं पडोसी हैं और इन में से एक विक्तिम चाईल का कजीन ब्रदर भी है टॉप सोरी विरो के लिए डिल्ली से रभी डाल मिया की रिपोर्ट